नमस्कार, आदाब, NewsClick में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हम आज बात करेंगे बिहार दंगों की और इस विषय पर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार उर्मिलेश जी। उर्मिलेश जी, हमारे स्टूडियो में आपका फिर से स्वागत। तो बिहार दंगे, NewsClick इस पर लगातार रिपोर्टिंग करता रहा है, हमारी एक टीम भी वहाँ गई है और वहाँ पे हमने लोगों से भी बात की और आ, कुछ अधिकारियों से भी बात की। इन दंगों के बारे में एक चीज़ जो बड़ी ख़ास लग रही है, इसका समय, कि जैसे 2014 के इलेक्शन से पहले मुजफ्फरनगर के दंगे हुए, अब 2019 आने वाला है और बिहार में इस तरह के दंगे हुए हैं, तो इसके बारे में आप थोड़ा सा बताएं। आपको लगता है कि इनका कुछ चुनावी कनेक्शन है?
देखिए, आपकी जो NewsClick की रिपोर्ट्स हैं वो मैंने पढ़ी थी और आपके कुछ वीडियोस भी हैं आपकी रिपोर्ट्स के साथ, उनको भी मैंने देखा। आ, मैंने अभी इंडियन एक्सप्रेस में भी कुछ स्टोरीज देखी हैं। आ, हिंदी के कुछ एक अखबारों ने खबरें छापी हैं, लेकिन ज़्यादातर हिंदी के अखबारों ने आ, उस तरह से नहीं छापा जिस तरह NewsClick ने या और जगहों पर चीज़ें छपी हैं। ये दुर्भाग्य है। दुर्भाग्य इसलिए मैं कहता हूँ कि कई बार जो आ, बिहार या उत्तर प्रदेश के अखबार हैं जिनका सर्कुलेशन ज़्यादा है, आम जनता के बीच में उनकी पहुँच ज़्यादा है, वो सच जब सामने नहीं लाते तो समाज और सच्चाई का एक तरह से सबसे बड़ा घाटा होता है, सबसे बड़ी क्षति होती है। लेकिन आप सीधे आपका जो सवाल है कनेक्शन का कि दोनों के बीच क्या कोई रिश्ता है, क्योंकि मुजफ्फरनगर के बाद चुनाव आया था। देखिए, ये सब चुनाव के लिए ही हो रहा है। सच्चाई यह है कि आ, आ, बिहार में जो एक नई चुनौती उभरती नज़र आ रही थी या आ रही है अभी भी BJP और जेडीयू गठबंधन को, कि भाई उन्होंने ये समझा कि डिमोलिश कर दिया हमने अपोजिशन को वहाँ के, जो मौजूदा अपोजिशन है, लेकिन ऐसी स्थिति ज़मीन पर नहीं थी। हाल के दिनों में अपोजिशन के जो लीडर्स थे वहाँ पर और एक मेन जो अपोजिशन पार्टी वहाँ है आरजेडी और डिफरेंट और पॉलिटिकल पार्टी, जिनके बीच में भी एक एकता या एक तरह की आ, समझदारी बनती नज़र आ रही है, तो उन्हें भरोसा नहीं है कि वो अपने बल पर चुनाव जीत पाएंगे राजनीतिक तौर पे या अपने गवर्नेंस के बल पर। तो मुझे लगता है कि ये बड़े पैमाने पर पूरी सोसाइटी को, क्योंकि बिहार के समाज में बहुत सारे अंतर्विरोध हैं और इस तरह के जो पिछड़े समाज हैं जहां सामंत या ज़मींदार या भूमि संरचना इस प्रकार की है, वहाँ इस तरह के अंतर्विरोध रहते हैं कास्ट से लेकर और तमाम फैक्टर्स। लेकिन बिहार में दंगे भी होते रहे हैं, ऐसा नहीं है कि दंगे पहली बार हुए हैं। भागलपुर में दंगा, बिहार शरीफ में दंगा, बहुत सारे दंगे हुए हैं। आ, एक ज़माने में जो बिहार के साथ ही हजारीबाग और रामगढ़ का इलाका था जो झारखंड में अब है, उस वहाँ भी दंगे होते थे। लेकिन बिहार में एक चीज़ जो कभी नहीं हुई जो मैं इस बार देख रहा हूँ 2017-18 के दौरान, वो ये कि Ram Navami में ऐसे प्रोसेशन कभी नहीं निकाले गए, ऐसे जुलूस कभी नहीं निकाले गए जिनमें त्रिशूल, तलवार, गैती या कई बार पिस्तौल भी, देसी पिस्तौलें जो होती हैं जिनको कट्टा वहाँ बोलते हैं, उनका इस्तेमाल किया जा रहा हो। भारी बड़े पैमाने पर त्रिशूलों और तलवारों की जो वहाँ पर उनका वितरण किया गया, उनको डिस्ट्रीब्यूट किया गया, उसके बारे में NewsClick की अद्भुत स्टोरी है। वाकई आपके रिपोर्टर ने बहुत शानदार काम किया है। और ये भी खबर आई है कि कैसे मेरठ से पचास हज़ार के आसपास तलवारें मंगाई गईं, ये भी आप लोगों की खबर है। और उसमें बहुत प्रामाणिक ढंग से रिपोर्टर ने आ, आ, समझाया है कि कैसे ऑनलाइन शॉपिंग के ज़रिए कैसे क्या-क्या ऑर्डर गए और कहाँ गए ऑर्डर गए। तो पटना में ही किसी ने ऑर्डर बुक कराया था, ऐसा उस रिपोर्ट में भी है। जब मैंने रिपोर्ट आपकी नहीं पढ़ी थी तब भी मुझे ये सूचना थी कि बहुत बड़े पैमाने पर तलवार, त्रिशूल, जिस तरह की चीज़ें वहाँ भेजी गई। और मैं उस दिन दंग रह गया जब मैंने एक वीडियो देखा जिसमें कि बेली रोड, जो पटना का बहुत मशहूर रोड है और जो एक तरफ सचिवालय से जुड़ता है और दूसरी तरफ डाक बंगला चौराहे से जुड़ता है, उसके बीचों बीच Ram Navami का जुलूस जा रहा है और वो एक सभा के रूप में तब्दील हो रहा है। और जो सभा होती है, सभा में एक ख़ास ढंग का पगड़ी बांधे हुए लोग, जो भगवा पगड़ी है उसको लिए हुए, लाल टीका लगाए हुए और चीख रहे हैं, काफ़ी चिल्ला रहे हैं, काफ़ी उत्तेजक नारे लगा रहे हैं, बल्कि एक कम्युनिटी विशेष को प्रोवोक करने वाले नारे लगा रहे हैं। और उसी मंच पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आ रहे हैं। ये मैंने पहली बार देखा कि नीतीश कुमार जी इस तरह की किसी सभा में जा रहे हैं, आ, मैंने पहले कभी नहीं देखा था। अब सवाल यह है कि प्रदेश का जो मुख्यमंत्री है वो कानून व्यवस्था का न केवल रखवाला है, बल्कि रखवाला जो कमिश्नरी है जो उसके देखभाल करती है, उस मशीनरी का सर्वोच्च पदाधिकारी है, सबसे सबसे बड़ा एग्जीक्यूटिव है। लेकिन वो भी उस मंच पर है जहां तलवारें भांजी जा रही हों, जहां त्रिशूल चमकाए जा रहे हों। तो मुझे बड़ा अचरज हुआ कि ये हो क्या रहा है। तो आ, अब मैं इन घटनाक्रमों के आधार पर यह कह सकता हूं कि भारतीय जनता पार्टी वहां सरकार चला रही है, RSS वहां सरकार चला रही है, नीतीश कुमार उनके बंधक हैं एक तरह से। मैं इसको शाब्दिक अर्थ में नहीं कहूँगा, इसका सही निहितार्थ यही है कि वो वाकई राजनीतिक तौर पे उनके बंधक हो गए हैं और वहाँ पर कमान जो है RSS की है और वो लोग चला रहे हैं। वो, वो उनको उन्होंने समझा दिया है कि देखो अगली बार अगर हम सत्ता में आए तो सिर्फ इसी तरीके से आ सकते हैं, कोई और चारा नहीं है, क्योंकि they are I mean miserably I mean बहुत बुरी तरह फेल किए हैं नीतीश कुमार अपने पूरे शासन प्रशासन में, और जो जो कदम वो उठाते हैं वो काउंटर प्रोडक्टिव साबित हो रहा है। तो मुझे लगता है कि ये जो आप सवाल पूछ रही हैं कि क्या चुनाव से इसका कोई रिश्ता है, ये सीधा रिश्ता है। और उनको मुझे लगता है कि आ, कुछ लोग अभी भी उनको आई मीन वो डाउट करते हैं कि नहीं शायद वो नहीं बदले हैं, लेकिन मेरे को लगता है कि वो मजबूर हैं और वो बंधक हैं राजनीतिक तौर पे RSS BJP के।
आपने नीतीश कुमार की बात की तो नीतीश कुमार ने जब एनडीए छोड़ा था तो वो कहीं ना कहीं सांप्रदायिक मुद्दे पर ही छोड़ा उन्होंने एनडीए, लेकिन अब उन्होंने वहाँ उनके साथ मिलकर बिहार में सरकार बना ली है। तो अब ये जो दंगे हुए हैं, सांप्रदायिक तनाव बढ़ रहा है बिहार में, तो इसके बाद आपको नीतीश कुमार का भविष्य कहाँ नज़र आता है? क्योंकि भाजपा अब बहुत आक्रामक हो गई है, ख़ास तौर से जहाँ वो सांप्रदायिकता के मुद्दे पर आती है, तो वो लग नहीं रहा है कि किसी भी तरीके से बैक फुट पे जाने वाले हैं, वो फ्रंट फुट पे खेल रहे हैं इस वक्त। तो इस पूरे स्थिति में नीतीश कुमार का भविष्य राजनीतिक या और?
देखिए, पहले BJP और जेडीयू की जब सरकार होती थी तो लोग कहते थे कि इस गठबंधन में ए टीम जेडीयू है, ए टीम मतलब मुख्यमंत्री की टीम, और BJP बी टीम है। इस बार भी वही मुख्यमंत्री हैं, लेकिन इस गठबंधन में ए टीम BJP है और नीतीश कुमार की पार्टी बी टीम है। ये पूरे बिहार में सब लोग जानते हैं, ये कोई नई बात नहीं है। और मुझे लगता है कि नीतीश कुमार भी आ, अकेले अगर बैठते होंगे तो जब जनता सामने न होती होगी या उनके मंत्रिमंडल के लोग, तो वो भी यही मानते होंगे या यही समझते होंगे, क्योंकि वो एक राजनीतिक व्यक्ति हैं और राजनीतिक जो मजबूरी है या राजनीतिक जो असलियत है उसको कैसे वो ठुकराएंगे या उससे अपने कैसे भागेंगे। तो वो बी टीम में आ गए हैं। उनकी पार्टी का बड़ा हिस्सा ऐसा है जो BJP के साथ कभी भी जा सकता है और बहुत लोग जा भी रहे हैं। आ, तो आ, जैसे आपने कहा कि वो इन कारणों से BJP में आए, BJP को छोड़कर आए थे, सांप्रदायिकता और ये तमाम इशूज वो बीच में उठाए थे। उन्होंने ये भी उठाया था कि काम नहीं और फिर उन्होंने ये कहा था कि नीतीश कुमार जी का जो मेन आर्गुमेंट था वो था कि भाई नरेंद्र मोदी जी को एनडीए की तरफ से प्रोजेक्ट किया जा रहा है या BJP की तरफ से प्रोजेक्ट किया जा रहा है प्रधानमंत्री के रूप में, ये हम बर्दाश्त नहीं करेंगे क्योंकि हम तो वाजपेयी टीम के लोग हैं, हम तो आडवाणी टीम के लोग हैं। गोया कि RSS BJP में आ, वो वो ये तय करेंगे कि भाई नेता कौन बने। मैं कह रहा हूँ कि BJP RSS ने अगर प्रोजेक्ट किया आडवाणी को कभी या अटल को, ये उनका फैसला था। उन्होंने मोदी को कभी प्रोजेक्ट किया, ये उनका फैसला था। कब क्या करें ये दूसरी पार्टी तो नहीं तय कर सकती कि उनका नेता कौन होगा। तो लेकिन वहाँ भी जो उनका आर्गुमेंट था वो उसी में खोज रहे थे BJP में, और वो एक बहाना बना रहे थे दरअसल। मुझे नहीं कोई लग, लगता था कि बहुत प्रिंसिपल पोजीशन वो ले रहे हैं। आ, और यही कारण है कि वो जैसे ही अब अगर उन्होंने ये तय किया था कि आ, वो नरेंद्र मोदी को हरगिज़ स्वीकार नहीं करेंगे, तो फिर नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में कैसे सरेंडर उन्होंने कर दिया? तो जो उस वक्त आर्गुमेंट था दरअसल वो भी कुछ और रहा होगा कारण, आर्गुमेंट कुछ और दे रहे थे, और आज जो आर्गुमेंट दे रहे हैं दरअसल इसके पीछे भी इसके पीछे भी कहानी कुछ और है। आज वो आर्गुमेंट क्या दे रहे हैं कि हम करप्ट लालू प्रसाद यादव के साथ नहीं जा सकते। ये आर्गुमेंट उनका था सरकार छोड़ने का।
क्या लालू यादव कन्विक्टेड नहीं थे उस वक्त जब वो लालू यादव के साथ गठबंधन किया उन्होंने? 2015 के चुनाव में जब वो गठबंधन उन्होंने किया था लालू प्रसाद के नेतृत्व में, तो क्या लालू प्रसाद कन्विक्टेड नहीं थे? ऑलरेडी वो कन्विक्शन हो चुका था उनका। इसका मतलब कि वो गलत बोल रहे थे, वो गलत बयानी थी, कारण कुछ और था। उनको लगता था कि हम इनके साथ ही चुनाव जीत सकते हैं और सत्ता पा सकते हैं और इनके पास और कोई चारा नहीं है क्योंकि ये चुनाव नहीं लड़ रहे हैं, इनको चुनाव लड़ना नहीं है, इनको तो ऑलरेडी कोर्ट ने बाहर कर दिया है और इनके बच्चे जो हैं या उनकी पार्टी में और कोई है वो नेतृत्व नहीं पा सकता। ये कारण था। इस बार जो BJP के साथ गए हैं इसकी वजह कुछ और है जो अब तक सामने नहीं आई है और निश्चित रूप से वो ऐसी कोई वजह है जो नीतीश कुमार स्वयं बताना भी नहीं चाहते।
और ऐसा भी नहीं है कि BJP में कोई किसी तरीके का करप्शन ना रहा हो या उसके, उससे जुड़े हुए लोग या उससे जुड़े हुए सीएम उनके, उन पे काफ़ी चार्जेस लगे हैं और वो चल रहे हैं। खैर एक चीज़ और जो बिहार के बारे में बहुत कही जाती है कि इन राजनीति के अलावा जो उसका समाज है उसमें अभी भी जैसे कि दंगे हो रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद एक और सेक्युलर फोर्सेस, जो सेक्युलर ताकतें हैं, वो इनका, इनके प्रतिरोध में भी खड़ी हो रही हैं, वो कर रही हैं कोशिशें अभी भी लगातार। और वैसे भी बिहार का एक इतिहास रहा है, वहाँ वाम भी मजबूत रहा है और उसके बाद जेपी आंदोलन से निकले ये सब लोग, ये सांप्रदायिकता के मुद्दे पर कहीं ना कहीं लगता था कि हाँ थोड़ी प्रतिबद्धता इन लोगों की है, लेकिन इन दंगों के बाद और ख़ासतौर से जिस तरीके से BJP अपना फैलाव बना रही है लगातार, उसके बाद बिहार जैसे राज्य का क्या होगा जो ऑलरेडी बहुत पिछड़ा हुआ राज्य है।
देखिए, बिहार के बारे में मैंने पहले भी कहा कि वहाँ पर Ram Navami के जुलूस निकलते नहीं थे इस तरह से जैसे आजकल निकल रहे हैं। ये नवासी नब्बे के दौर में सिर्फ झारखंड का इलाका जो उस वक्त झारखंड नहीं था, उसके कुछ ही समय बाद बना था, तो वहाँ पर रामगढ़ हजारीबाग के कुछ इलाके थे जहाँ Ram Navami का जुलूस निकलता था <clears throat> और दंगों की शुरुआत हुई थी और दंगों के जरिए ही कुछ नेता उभर कर सामने आए थे। इनफैक्ट पूरे बिहार में जब झारखंड उसका पार्ट था तो RSS ने छोटा नागपुर संथाल परगना में ही काम शुरू किया था। उसमें जमशेदपुर, हजारीबाग, रामगढ़ इन इलाकों को उन्होंने अपने केंद्र के रूप में चुना। रांची भी उसमें एक था। आ, और 89-90 में मुझे याद है कुछ दंगे कराए गए थे और Ram Navami के समय ही कराए गए थे। उसमें हजारीबाग से आ, एक नेता निकले, जमशेदपुर से एक नेता निकले, दोनों को चुनाव में जीत मिली। तो मुझे गोरख पांडे की वो कविता याद आ गई, आ, इस बार दंगा बहुत बड़ा था, खूब हुई थी खून की बारिश, इस बार अच्छी होगी फसल चुनाव की। तो आ, आ, ये मुझे लगता है कि वहाँ से RSS को ये ये प्रेरणा मिली होगी और या इस तरह के दलों को, इस तरह की दलबंदियों को कि वो बिहार में भी ये आज बिहार में इसका आ, उनको शायद आ, मौका नहीं मिलता था, या बिहार की जनता का जो तेवर है, जो मिजाज है, आंदोलनों की ज़मीन रही है जैसा समय आप बता रही हैं, तो उसमें आ, ये खेत मजदूर आंदोलन भी वहाँ एक समय बहुत स्ट्रांग रहा है। अभी थोड़ा एक ठहराव ज़रूर है, लेकिन आ, आ, किसानों की जो आ, आ, की समस्या है उसको लेकर वहाँ पर लोग गोलबंद होते रहे हैं, काफ़ी बड़े बड़े आंदोलन होते रहे हैं। फिर बाद के दिनों में डेमोक्रेसी को लेकर, करप्शन को लेकर जेपी मूवमेंट सामने आया। तो ये बात सही है कि आंदोलनों की ज़मीन पर सांप्रदायिकता को वो ज़मीन खोजने में दिक्कत हो रही थी और वो समस्या थी उनके सामने। लेकिन उन्होंने जैसे ही देखा कि चीज़ें कुछ कमज़ोर पड़ रही हैं दूसरे पक्ष की, तो उन्होंने ज़मीन बनानी शुरू कर दी और बिहार में भी वो चीज़ शुरू की। एक फ़र्क पहले और अब में एक आया है। पहले दंगे कभी-कभी होते थे, कभी भागलपुर का हो गया, कभी बिहार शरीफ का हो गया। अब दंगों को वो एक प्रक्रिया बना रहे हैं कि दंगे कंटिन्यूअस होते रहें, कहीं छोटा कहीं बड़ा। अगर दंगे न भी हो रहे हों तो भी दिमागों में दंगा चले। जैसे हनुमान जी, हनुमान जी हिंदू समाज में एक राम के भक्त के रूप में आदर के साथ उनका नाम आता है। हनुमान चालीसा बचपन से लड़कों को बता दिया जाता है कि कभी डर लगे तो हनुमान चालीसा पढ़ो। लेकिन हनुमान बड़े, अगर उनकी तस्वीरों को अगर आप देखें तो बड़े ही एक यूँ कहा जाए कि बहुत ही जीवंत किस्म के एक चरित्र के रूप में उनको दिखाया जाता है। लेकिन अभी आप बिहार में जाइए, आप हरियाणा में जाइए, आप दिल्ली में देखिए, हनुमान की भी अजीब अजीब तस्वीरें पेंट की जा रही हैं, कभी ऑटो पर, कभी बसों पर, कभी फ़ोटो में, कभी बैनर पर। वो एक रौद्र रूप, जैसे भयानक चेहरा, जैसे जैसे कोई हंगामा मचाता हुआ, जैसे खून खराबा करता हुआ, ऐसे ही राम की। तो जितने देवी देवता हैं उनकी एक विद्रूप और बहुत ही यूँ कहा जाए अमानवीय किस्म की छवि उभारती है ये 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 जो पांत है, राजनीतिक पांत। और यही कारण है कि इनके दिमागों में, लोगों के दिमागों में ये भर रहे हैं कि कैसे, क्योंकि जो नारे लगाए गए हाल में Ram Navami के जुलूसों में, वे नारे बिहार में कभी नहीं लगते थे। वो बहुत ही अभद्र नारे हैं, अभद्र ही नहीं, बहुत ही यूँ कहा जाए कि भड़काने वाले नारे हैं, ताकि जहाँ अशिक्षा है, जहाँ कम लोगों को जानकारी है, वहाँ एक कम्युनिटी के बारे में बिल्कुल झूठी बातें प्रचारित की जाएं कि जैसे उनको इस मुल्क में रहने का कोई हक नहीं है।
तो यही बात है कि रिश्तों को जो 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 क्यों, क्योंकि एक मुस्लिम है, एक हिंदू है, एक ही गांव में रहते हैं, एक चाचा भतीजे की रिश्ता बनता है, वो कभी उनका नाम नहीं लेता अगर बड़ा है तो वो कहेगा कलाम चचा, वो वो दूसरे कहेंगे हरीश चचा। ये गांव में या कस्बों में हमारे यहाँ बिहार उत्तर प्रदेश में या हर जगह है, लेकिन वहाँ पर वो बिल्कुल बदला जा रहा है रिश्ता, वो चाचा नहीं रह जाएंगे, वो दुश्मन बन जाएंगे। ठीक उसी तरह से देवताओं के बारे में कि वो आ, वो उनकी छवि, उनके चित्र जो पेश किए जा रहे हैं वो बड़े ही खौफनाक हैं। तो मुझे लगता है कि इन सभी चीज़ों में तब्दीली की जा रही है, पूरे नैरेटिव को चेंज किया जा रहा है, जो समाज का, रिश्तों का, कल्चर का, religion का, ये पूरा का पूरा नैरेटिव को चेंज करना। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि दंगे लगातार किए जा रहे हैं। दंगे जब जिस समय नहीं भी हो रहे होते हैं उस वक्त भी दंगों को जारी रखा जाता है। ट्रेन में चलते हुए, बस में चलते हुए, आई मीन आप सड़क पर हैं, चाय खाने में हैं, उसी तरह की बातें की जा रही हैं। तो इसको अगर बदलना है तो कोई नीतीश कुमार या कोई भी और एक दो नेता इसको नहीं बदल सकते हैं। नीतीश कुमार तो स्वयं उनके बंधक हैं। इसके इसको बदलने के लिए इस नैरेटिव को आपको बेहतर या और दूसरा एक बड़ा मानवीय, विराट मानवीय नैरेटिव लेकर जाना होगा, और वो तभी संभव है जब देश में जो प्रो पीपल जो यानी जनपक्षी जो धारा है वो काफ़ी मजबूती के साथ ग्रास रूट लेवल पर काम करे। इसके अलावा मुझे लगता है कि और कोई विकल्प नहीं है, क्योंकि स्कूलों को आप देख लीजिए, कॉलेजेस को देख लीजिए, यूनिवर्सिटीज़ को देख लीजिए, हर जगह चीज़ों को बदला जा रहा है, नैरेटिव चेंज किया जा रहा है। तो उसको आप तभी काउंटर कर सकते हैं जब एक वैकल्पिक धारा, वैकल्पिक सोच को आप ग्रास रूट लेवल पर ले जाएं, लोगों के बीच ले जाएं। यही एक विकल्प है।
आपने जिस वैकल्पिक धारा, जिस वैकल्पिक सोच की बात की, उम्मीद रखते हैं कि वो दरअसल मजबूत बने, क्योंकि इस तरह से ना सिर्फ चुनाव और राजनीति, दरअसल भारतीय समाज, यहाँ के लोगों पे जो खतरा मंडरा रहा है वो बढ़ता चला जाएगा। इसी बात पे हम अपनी बात ख़त्म करते हैं। हमारे साथ हम बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। NewsClick देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।